Okay bye.
तो वनडे वर्ल्ड कप के बाद अब इंतजार है फैंस को कि T20 world cup का, लेकिन उससे पहले आईपीएल का के मैचेस को लेकर भी काफी गहमा-गहमी और काफी रोमांचक मुकाबलों को लेकर जो दावेदारी है खिलाड़ियों की उनको लेकर, ऑक्शन को लेकर यहां पर सुर्खियां लगातार बन रही। लेकिन हम कोशिश करेंगे आज ये जानने की क्या आईपीएल में मुंबई इंडियंस का कैप्टन कौन होगा, क्या Hardik Pandya कैप्टन हो सकते हैं और टी ट्वेंटी में फिर कौन कैप्टन होगा, क्योंकि आईपीएल में जो अच्छा परफॉर्म करेगा उम्मीद यही कि वहीं से T20 world cup में भारतीय टीम का चयन होगा। मेरे साथ मेरे वरिष्ठ सहयोगी उमेश शर्मा भी जुड़े हुए हैं। हम इसी मुद्दे पर उमेश बात करेंगे। क्या लगता है, मतलब आईपीएल का ऑक्शन, कई बड़े खिलाड़ी ऑक्शन में आएंगे, इसके अलावा अभी टी ट्वेंटी सीरीज गई है ऑस्ट्रेलिया के साथ, भले फाइनल में हम हारे लेकिन टी ट्वेंटी सीरीज में हमने देखा कि नए खिलाड़ी थे, उन्होंने भी अच्छा परफॉर्म किया, सीरीज फोर वन से हमने जीती है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे आईपीएल में क्या होगा। Hardik Pandya गुजरात से चले गए मुंबई इंडियंस में।
देखिए सुदेश, क्रिकेट की ना खूबसूरती यही है कि एक तो खबरें बहुत होती हैं करने के लिए, है ना, बहुत से आ, ऐसे एस्पेक्ट्स होते हैं जिन पे हम बात कर सकते हैं। अब आप ये देखिए कि वर्ल्ड कप, फिर टी ट्वेंटी सीरीज आ गई, सूर्य यादव कप्तान बने, सीरीज हमने जीत ली, और अब आगे है T20 world cup. हालांकि अभी साउथ अफ्रीका टूर पे है इंडिया, और तीन फॉर्मेट में तीन कप्तान है, लेकिन पिछले कुछ टाइम से देखो तो बुमराह भी कप्तान है, आपके पास इतने कप्तान बन गए हैं, यादव आपको देख लो, राहुल आप देख लो, तो कप्तानों की लंबी फेरिस्त हो गई है।
सूर्य कुमार यादव को भी
It means कहीं ना कहीं अच्छा भी है, लेकिन कहीं ना कहीं कंफ्यूजिंग भी करता है। दूसरी जो चीज हमने, जो सवाल है जिस पर आज जुड़े भी हम लोग, कि आईपीएल की मिनी ऑक्शन है उन्नीस दिसंबर को दुबई में, पांच से छह घंटे में, जिसके पास जितना पर्स है, सबसे ज्यादा जीटी के पास पर्स है, लिस्ट बनाई हुई है सबने ऑलरेडी, बस मिनी ऑक्शन है बेसिकली ये। तो मिनी ऑक्शन में आपने अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक ऑलराउंडर्स हैं, बैटर्स हैं, बॉलर हैं, वो चाहिए होंगे। अब सवाल सबसे बड़ा जो हमें लग रहा है कि Hardik Pandya ट्रेड हुए हैं मुंबई इंडियंस में, पुरानी टीम में वापस गए हैं, तो Rohit Sharma का क्या होगा? T20 world cup में रोहित के अंडर खेलेगी Team India, क्योंकि Hardik Pandya अगर मुंबई गए हैं तो कोई अंदर की बात तो है ना कि कुछ ना कुछ तो हुआ है भैया, तभी वो गए हैं ना कि कप्तानी करूंगा या जो भी होगा।
कोई बड़ा रीजन, बड़ा रीजन होगा उसके पीछे।
Rohit Sharma को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते, पांच ट्रॉफी जिताई है मुंबई मुंबई को उन्होंने। अब ये सवाल है कि जब अगले साल T20 world cup होगा, क्या रोहित को एक विदाई के तौर पर या एक कप्तान है, ठीक है आप टी ट्वेंटी भी बना दीजिए, हार्दिक को रोक लीजिए, फ्यूचर का कप्तान है, तो फिर मुंबई इंडियंस की कप्तानी कौन करेगा?
ये, ये सवाल हम दर्शकों से पूछ रहे थे कि आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, आप, आप भी बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है, क्या मुंबई इंडियंस की कमान इस बार के आईपीएल में Hardik Pandya को दी जाएगी, या फिर आपको लगता है कि रोहित शर्मा के ऊपर एक बार फिर से मुंबई इंडियंस का भरोसा होगा? लगा हमने देखा कि पांच बार किसी टीम को चैंपियन बनाना, रोहित शर्मा के नेतृत्व में टीम चैंपियन बनी, पांच बार के चैंपियन। हालांकि विराट कोहली एक बार भी अपनी टीम को नहीं जिता पाए, बड़े खिलाड़ी थे, लेकिन कैप्टनसी में आप अगर अपनी टीम को लीड करते हुए जीत दिलाते हैं, चैंपियन बनाते हैं, टाइटल दिलाते हैं, तो बड़ी बात है। आप लोगों को क्या लगता है कि आईपीएल में मुंबई इंडियंस का कैप्टन कौन होगा? इसके अलावा T20 world cup जो आने वाला है अगले साल, उसमें कप्तानी कौन कर सकता है भारत की? आप कमेंट सेक्शन में जाकर अपना जवाब दे सकते हैं, अपनी राय रख सकते हैं। उमेश, क्या लगता है, मतलब अगर यहां पर मान लीजिए कि रोहित शर्मा को कैप्टनसी नहीं दी जाती, उसके बाद कितनी पॉसिबिलिटीज है कि टी ट्वेंटी में आजमा सकती है बीसीसीआई उनको? मतलब ये हो सकता है कि टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा के नेतृत्व में हम खेलें?
देखिए, पॉसिबिलिटी की बात अगर मैं कहूं कि आप देखिए, पहले मैं एक बार जैसे सुदेश कह रही थी ना कि आप अपने कमेंट्स दे सकते हैं ताकि हम आपके सवालों का जवाब भी दें और आप शेयर भी कीजिए वीडियो को। देखिए, सवाल सबसे बड़ा है कि भारतीय क्रिकेट में आपके पास ऑप्शंस बहुत हैं, आपके पास प्लेयर बड़े हैं, लेकिन जहां तक इस हमने सवाल क्यों उठाया, क्योंकि आप देखिए कि रोहित शर्मा ने वर्ल्ड कप में बहुत शानदार कप्तानी की है, फाइनल तक टीम पहुंची, फाइनल एक वो शुरू, और फाइनल में भी आप देखिए forty seven for four three थे और जो तीन साढ़े तीन घंटे की के खराब गेम की वजह से हारे हैं। पिच को दोष दे दीजिए, तमाम उस पर आर्गुमेंट हो चुका है, वो छोड़िए। अब आता है कि आप आगे आगे आपने बढ़ना है, world T20 world cup आपके पास आ रहा है, साउथ अफ्रीका टूर आपका दस दिसंबर से पहला टी ट्वेंटी मैच है, लेकिन आईपीएल मार्च में जल्दी शुरू हो क्योंकि आगे चुनाव भी होने हैं। तो Hardik Pandya का मुंबई इंडियंस में जाना और रोहित को, क्योंकि देखिए अभी तक कप्तान अनाउंस नहीं हुआ है, जीटी ने जैसे ट्रेड हुआ shubhmangill को आधे घंटे के अंदर कप्तान भी बना दिया, तो रोहित शर्मा को अभी बताया नहीं गया, Hardik Pandya को बताया नहीं गया, क्या दोनों खिलाड़ियों से अंदर बात हुई है? T20 world cup में कप्तानी रोहित शर्मा करेंगे या हार्दिक करेंगे, या रोहित को मैसेज दिया गया नहीं दिया गया, रोहित से बात हुई नहीं हुई, वो अंदर खाते की बात है, लेकिन अभी तक कप्तान मुंबई इंडियंस ने अनाउंस नहीं किया। इट मीन्स कि कहीं ना कहीं बात आपकी चल रही है या बीच रास्ते में है, क्योंकि रोहित को यह कहना कि आप टी ट्वेंटी में कप्तानी कर लीजिए लेकिन मुंबई इंडियंस की कप्तानी हार्दिक करेंगे, आपको लगता है रोहित इस बात पर राजी होंगे?
नहीं, मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि अगर उनके पास चॉइस होगी तो मुंबई इंडियंस की कैप्टनसी करना ज्यादा प्रेफर करेंगे और T20 world cup की नहीं करेंगे। मुझे, मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है।
नहीं, मेरे को ये लगता है कि देखिए T20 world cup एक आईपीएल एक फ्रेंचाइजी है, एक क्लब क्रिकेट आप मतलब एक लीग क्रिकेट है। मुंबई इंडियंस क्या पांच बार कप्तानी कर चुके हैं, उनको किस तरीके से मैसेज कन्वे किया जाता है या क्या उनका क्या कहना है। सबसे पहली बात तो रोहित शर्मा क्या सोचते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अगर वो खुद कहते हैं ठीक है जी वर्ल्ड कप मैं कर ही लूंगा, टी ट्वेंटी में ठीक है Hardik Pandya के क्या अंडर खेलेंगे वो, ये सवाल सबसे बड़ा है।
लेकिन
या कहेंगे ठीक है जी एक एक सीजन की बात है, अगले अगले सीजन से Hardik Pandya कर लेंगे।
हाँ, वैसे पॉसिबिलिटीज ये सब जो आपने बताया सही है, लेकिन मुझे लगता है कि Hardik Pandya के अंडर खेले में उनको कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। ये होता रहा है पहले भी, क्योंकि विराट कोहली और रोहित शर्मा जैसे प्लेयर अब समझ चुके कि वो उम्र के किस पड़ाव पर हैं। उन्होंने बहुत कुछ किया है टीम के लिए और देश के लिए। अब मुझे लगता है कि ये सिलेक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता है कि वो टी ट्वेंटी जैसा एक बड़ा टूर्नामेंट है उसमें किस तरह से डिसीजन लेते हैं। लेकिन रोहित शर्मा ने मुंबई इंडियंस के लिए बहुत कुछ किया, तो मुंबई इंडियंस भी नहीं चाहेगी उनको नाराज करना किसी भी तरीके से। और Hardik Pandya की तो घर वापसी हुई है, मतलब कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन जिस तरीके से उनको इस टाइम पे आकर ट्रेड किया गया, ये अपने आप एक चौंकाने वाला जरूर था, मतलब एक बड़ा मैसेज था।
देखिए सुदेश, वो वो गुजरात टीम के कप्तान थे, कप्तान को ट्रेड किया गया है, रनर्स अप थे लास्ट सीजन में, उससे पहले चैंपियन थी टीम।
थे, टाइटल भी जिताया
तो आप ये देखिए कि Hardik Pandya मुंबई गए ट्रेड होकर, तो क्या वो कप्तानी छोड़ के जाएंगे कि ठीक है मैं कप्तानी नहीं करूंगा? ये भी बड़ा सवाल है। एक कप्तान किसी टीम का जो चैंपियन हो, रनर्स अप रहा हो और टीम में चला जाए, तो कहीं ना कहीं कुछ तो बात होगी ना, कुछ तो सवाल, कुछ तो अंदर खाते बात हुई होगी।
तभी तभी कयास लगाए जाए।
और T20 world cup में ठीक है Rohit Sharma T20 world cup में कप्तानी करें, तो क्या मुंबई इंडियंस के लिए वो कप्तानी नहीं करेंगे? एक सीजन वेट करनी पड़ेगी या हार्दिक मान जाए? क्योंकि सवाल काफी हैं, बात अंदर खाते चल रही है। रोहित शर्मा बाहर थे, अभी उनको कोई बयान सामने नहीं आया जब तक वर्ल्ड कप से नेचुरली थोड़ा थोड़ा सबको टाइम लेते हैं। अब ये देखना होगा कि जो ये अपना साउथ अफ्रीका टूर है, यहाँ पे तीन कप्तान है हमारे, टेस्ट टीम, वनडे और टी ट्वेंटी।
हाँ, इस फॉर्मेट से टीम को फायदा भी बहुत हुआ, मतलब अगर आपने अलग अलग कैप्टन रखे तो इससे फायदा भी हुआ। लेकिन अगर हम एम एस धोनी को देखें, एम एस धोनी भी लगातार अपनी आईपीएल की टीम के साथ बने रहे, है ना, तो मुझे लगता है कि कुछ भी हो सकता है। अभी रोहित शर्मा की कॉल भी हो सकती है कि वो कैप्टनसी करेंगे मुंबई इंडियंस की, या फिर T20 world cup की कैप्टनसी अभी थोड़ा दूर है। मैं खुद इस चीज में हूँ कि अभी बहुत थोड़ा दूर है, कैलकुलेशन अभी कर नहीं पा रहे ना।
कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, है ना?
हाँ, थोड़ा थोड़ा टफ है, मतलब अभी हाँ सवाल अच्छा है क्योंकि पत्ते अभी खोले नहीं गए हैं ना मुंबई इंडियंस की तरफ से भी नहीं, और दोनों कैप्टन की तरफ से, मतलब Hardik Pandya और रोहित शर्मा की तरफ से भी अभी कोई ऐसी स्टेटमेंट या कोई ऐसी बात निकल के सामने आई नहीं है।
पर सवाल तो मजेदार है, खोले नहीं गए
अब गुजरात में तभी अनाउंसमेंट हो गई कैप्टन की, अब देखना होगा। मतलब दोनों ही अच्छे प्लेयर हैं, एक फ्यूचर है, एक एक उम्र के उम्र के ऐसे पड़ाव पर जहां टी ट्वेंटी में उनका बहुत ज्यादा लंबा करियर तो नहीं है रोहित शर्मा का, लेकिन Hardik Pandya युवा हैं और अभी उनका है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उनका अभी करियर है काफी, है ना।
बिल्कुल नो डाउट वो लंबे देखिए रेस के घोड़े हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और एक सवाल देखिए कि जब हम लोग इतना कयास लगा रहे हैं, हम लोग हम लोग का काम है ना कि कयासबाजी करना और वो सारा ऑप्शन पे बात करना, तो खिलाड़ियों के मन में भी तो कहीं होता होगा ना ये कितना चल रहा होगा।
आ, आपने कहा ना उमेश कि ऐसे ही तो Hardik Pandya नहीं गए होंगे अपनी टीम को छोड़ के, गुजरात को छोड़ के नहीं गए होंगे, और बहुत अच्छा कर रही थी टीम उनकी, एक बार के चैंपियन है, एक एक बार आप सेकंड पोजीशन पे आते हैं तो कुछ ना कुछ तो डील हुई है, सिर्फ पैसा नहीं कुछ और भी हुआ होगा इसके अलावा। लेकिन बात वही कि रोहित शर्मा का फिर क्या क्या रोल रहेगा मुंबई इंडियंस में।
यही यही सबसे बड़ा सवाल है कि देखिए Hardik Pandya कप्तान थे, जिस टीम को वो छोड़ के गए हैं वो कप्तान थे उस टीम के।
चैंपियन बनी है, नई नवेली टीम है गुजरात टाइटंस आईपीएल में, 2021-22 की टीम है। आप देखिए कि उसके बाद एक ट्रेड होके जाना, और सबसे बड़ा सवाल तो यही है ना कि फिर रोहित शर्मा के मन में या रोहित शर्मा से बीसीसीआई की या आईपीएल को लेके मुंबई इंडियंस की कभी बात हुई है या क्या मैसेज रोहित को दिया गया है, वो तमाम सवाल अभी सबके जहन में है। और खुद रोहित शर्मा से जिस तरीके से उसको देखेंगे, देखिए इंडिया की टी ट्वेंटी टीम का कप्तानी और आईपीएल की टीम की कप्तानी इक्वल इसलिए है कि देश की नेचुरली देश तो सबसे बड़ा है। आप एक अपनी लीग में जाके उस टीम को कप्तानी करेंगे जो पांच बार आपने उसको चैंपियन बनाया है। लेकिन अब रोहित टी ट्वेंटी का फार्मूला दें कि आप ठीक है जी, आप वर्ल्ड कप में आप कप्तान होंगे, लेकिन Hardik Pandya आ गए तो Hardik Pandya कप्तानी इस टीम की करेंगे।
लेकिन टी ट्वेंटी में अ, अगर रोहित शर्मा को कप्तान बनाया जाता है तो ये बहुत अच्छा टीम के लिए होगा, क्योंकि हमने देखा ना वनडे वर्ल्ड कप में हमने देखा कि किस तरह से टीम को लीड करके चले हैं, एंड तक टीम को कैसे एक साथ रखा और पूरी टीम जोश में थी, मतलब लगा कि हाँ टूर्नामेंट में लीडरशिप है, तो वैसी लीडरशिप चाहेगा भारतीय टीम में, वैसी लीडरशिप होनी चाहिए टी ट्वेंटी में भी। जोश में है, अच्छी टीम है टी ट्वेंटी में भारत के पास। और अभी टी ट्वेंटी चैंपियनशिप हमने ऑस्ट्रेलिया के साथ देखी तो हमें लगता है कि दो नए बॉलर मिडिल ऑर्डर में रिंकू सिंह जैसे बैट्समैन, मुझे लगता है कि वो एक वहां से हमें उम्मीदें हैं। तीन प्लेयर जो मुझे लगता है कि वहां से तीन, आ, मुकेश भी काफी अच्छा किया, रवि बिश्नोई ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया।
बिल्कुल
उसके बाद रिंकू सिंह ने हर मैच में पारी को उस वक्त संभाला जब सबसे ज्यादा जरूरत थी।
जरूरत थी।
तो टी ट्वेंटी में मुझे तीन प्लेयर तो बहुत अच्छे रहे, जायसवाल, गायकवाड़, इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, एक अच्छी टीम है।
देखिए देखिए एक सुरेश एक चीज बताएं, इस इस हमारे जो बेंच स्ट्रेंथ है ना Team India की और इंडियन क्रिकेट का, वो एक मुझे प्लस पॉइंट सबसे बड़ा ये लगता है कि अब प्लेयर्स के पास अपने आप को चमकाने का बहुत प्लेटफॉर्म हो गया है। देखिए आपके अलग अलग फॉर्मेट में आपको मौका मिलता है। अब रवि बिश्नोई की अगर बात करूं, देखिए एक इस खिलाड़ी ने जब भी आपको देखिए पहली विकेट रवि बिश्नोई लेते थे शुरुआती मैचों में, उसके बाद आपने जिक्र किया रिंकू सिंह का। देखिए रिंकू सिंह का करियर जो आईपीएल से शुरू हुआ ना, उस खिलाड़ी में इतनी कुव्वत है कि उसने दिखाया इस, इस टीम में भी, इस ऑस्ट्रेलिया की टीम में भी वर्ल्ड चैंपियन वेड भी थे, उसमें आप बाकी प्लेयर्स भी खेले हैं, आप जैम्पा भी थे, हालांकि शुरू के एक दो मैच खेल के चले गए, बट देखिए बॉलिंग अटैक ऑस्ट्रेलिया का खराब नहीं था, अच्छे बॉलर्स थे, अच्छी स्टीव स्मिथ खेले हैं।
नहीं था।
और आप ये देखिए कि रिंकू सिंह, उसके बाद अपना आप बात करिए रवि बिश्नोई की, आप बात करिए मुकेश कुमार की।
मुकेश कुमार भी अच्छा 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 परफॉर्म।
मुकेश कुमार ने देखिए बहुत अच्छी कोशिश की, कई बार उनके वो दिमाग से बॉल, कहते हैं ना बॉलर वही है जो दिमाग से बॉल डाले। लास्ट मैच में अर्शदीप की बात करें, बहुत अच्छा कमबैक अर्शदीप ने कराया Team India को।
अर्शदीप को मुझे लगता है कि अपने आप पे बहुत काम करना होगा अभी।
थैंकफुली कि लास्ट मैच में लास्ट ओवर उन्होंने रोके रखा, लेकिन उससे पहले हर ओवर में बहुत रन लुटाए उन्होंने। उस लाइन और लेंथ से वो भटकते हैं जब भी ज्यादा स्कोर अगर उनके उसके ओवर में जा रहा है तो अर्शदीप को काम करना होगा। लेकिन मुकेश कुमार और रवि बिश्नोई में वो चार्म देखा, वो है उम्मीद उनसे कि अगर आईपीएल में भी दोनों अच्छा परफॉर्म करते हैं तो T20 world cup की टीम में मुझे लगता है ये नाम और रिंकू सिंह, इन तीनों का तो पक्का है।
देखिए उससे पहले अगर मैच में देखें ना, मुकेश का ओवर बड़ा महंगा गया था।
हाँ।
होता क्या है कई बार कि अर्शदीप के नो डाउट कई बार उसके ओवर महंगे गए, लेकिन जो लास्ट ओवर कप्तान जब देता है ऑप्शन भी नहीं था क्योंकि लास्ट ओवर डालना था, तो वहां पे मैं कहता हूं कि दिमाग से और बिल्कुल आपको रहना पड़ता है शांत। देखिए बहुत लगता है ना कि बाहर से आप बहुत कुछ कर लीजिए,
बिल्कुल, और दस रन कोई एक ओवर में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में कोई बड़ी बड़ी बात बिल्कुल नहीं है। जब जब आप तीस तीस ओवर बता
बड़ी बात नहीं थी। और, और आपके सामने कौन था बैट्समैन? वेड, मैथ्यू वेड कप्तान और एक्सपीरियंस बैट्समैन था जिसको आपने हिलने नहीं दिया।
बिल्कुल, उससे पहले वेड ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और लग रहा था कि जब तक वेड है क्रीज पे तो ऑस्ट्रेलिया की टीम यहाँ से जीत की जाएगी, मतलब लास्ट बॉल तक लग रहा था कि टीम यहाँ से जीत जाएगी, लेकिन उस मोमेंट पे अगर आप आकर विकेट निकाल रहे हो कप्तान का तो बड़ी बात है।
बिल्कुल।
लेकिन वही है ना उमेश, हम कह रहे हैं कि आईपीएल में जो टीमों का सिलेक्शन होगा, जो टीम खेलेगी, जो खिलाड़ी वहां पर सिलेक्ट होंगे, इसके उसके बाद जो परफॉर्म करेंगे, उन्हीं में से टी ट्वेंटी टीम का सिलेक्शन होगा।
देखिए मैं एक चीज कर दूं, अभी एक ना सेट फॉर्मूला है, आप T20 world cup में ना आप ये नहीं देख सकते कि कोई ज्यादा मेजर चेंजेस आपको लगेंगे। गिने चुने देखिए आपके पास क्या होता है टी ट्वेंटी में, आपके पास ऑप्शन होता है कि आपको चार ओवर डालने वाले आपका बेस्ट चार बॉलर प्लस छह बैटर, ठीक है, एक ऑलराउंडर या दो ऑलराउंडर उसमें मोस्टली ज्यादा होते हैं। आप उसमें देख लीजिए सूर्य कुमार यादव की जगह पक्की है, आप उसमें रोहित शर्मा कप्तानी अगर आप खेलेंगे उनकी जगह पक्की है, विराट कोहली की जगह पक्की है, कुछ ऐसे खिलाड़ी जो हैं ही हैं।
रिंकू सिंह की पक्की,
रिंक, रिंकू सिंह मुझे लगता है बिल्कुल जाने ही जाने चाहिए। अब उसमें यह देखना होगा कि वहां ईशान किशन भी हैं,
मतलब इतने मैं मैं हैरान हूं कि इतने युवा खिलाड़ी हैं और जिस प्रेशर में आते हैं और फिर उस प्रेशर में जितना अच्छा खेलते हैं वो बहुत बहुत अच्छा।
खोने के लिए, खोने के लिए कुछ नहीं है।
खोने के लिए भी कुछ नहीं, ये प्लस पॉइंट है कि आप खुल के खेलते हो जब आपके पास खोने को नहीं है, लेकिन वहां पे नाम कमाना भी बड़ी बात है, वो करके दिखाया रिंकू सिंह ने, उस प्रेशर में खेल के दिखाया।
हाँ, खोने के लिए कुछ नहीं है।
और कोई भी शॉट सिलेक्शन उनका ये नहीं कह सकते कि बहुत खराब शॉट खेला और ये तुक्का लग गया, ऐसा कुछ नहीं, टेक्निक के साथ खेलते हैं। बॉलर को ये नहीं पता, आप, आपको याद होगा ला, लास्ट लास्ट मैच की बात है, उन्होंने कैसे अपना शॉट चेंज किया था, मतलब आप परेशान कर देते हो बॉलर को कि आप बैट आपका यहाँ है और जब बॉल गिरी है उसके बाद आप बैट इधर ले आते हो,
हाँ, ये यही टेक, यही टी ट्वेंटी की खूबसूरती है। और एक आपको ऑप्शन और दे दिया सूर्य कुमार यादव ने अपनी कप्तानी से जिताकर।
इतना बड़ा हाँ, हाँ, ये बड़ी बात।
तो हम इस लाइव को यहीं खत्म करते हैं सुदेश। और अब ये है कि जिस दिन अनाउंस होगी टी ट्वेंटी की टीम, अभी तो देखिए साउथ अफ्रीका का टूर शुरू है, तीन, तीनों फॉर्मेट में वहां पे टीम ने खेलने हैं, दो टेस्ट मैच हैं, वनडे हैं, टी ट्वेंटी है, उस पर भी हम बात करेंगे क्या रहेगा क्या नहीं, क्योंकि साउथ अफ्रीका की धरती पर तो जीतना बहुत जरूरी है। जैसे वो एड भी देख रहे हैं ना हम लोग, मुश्किल है पर मजा आएगा।
और साउथ अफ्रीकन बोलने लगे कि यहाँ आपकी बैटिंग नहीं चलेगी क्योंकि अब मेरे हमारी खुद की बैटिंग यहाँ पर नहीं चलती, वहाँ की पिच बिल्कुल अलग है। और अभी क्योंकि Team India World Cup यहाँ खेला, सारा होम ग्राउंड्स पर खेला, दूसरा कि टी ट्वेंटी का भी अभी जो सीरीज थी वो इंडिया में थी, तो बैटर्स के लिए परेशानी तो है, रहेगी साउथ अफ्रीका में थोड़े।
बिल्कुल, और अपने आप को साबित भी करना चाहिए, देखिए साबित भी करना
साबित साबित कर, मुझे लगता है करेगी टीम, मतलब अच्छी टीम है इस टाइम, चॉइसेस बहुत है हमारे पास।
बिल्कुल। और ये शायद आगे सिलेक्टर्स के लिए भी होना चाहिए टफ कंपटीशन, मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है सिलेक्टर्स के लिए भी कि आपको इतने ऑप्शन मिले कि आपको मजबूर हो कि बेस्ट आपको जो पंद्रह चुनने हैं वो बहुत ज़रूरी है। तो बहुत बहुत शुक्रिया और आप सब बने रहिए आपके साथ। इस तरह से हम क्रिकेट के लिए अपडेट्स जो हैं वो आते रहेंगे। अभी बहुत कुछ बाकी है, अभी साउथ अफ्रीका टूर पर इस तरह से हम लाइव करेंगे। सुदेश, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी बिल्कुल बिल्कुल, thank you.
तो जुड़े रहिए News18 के साथ, फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, धन्यवाद।